दशक की सबसे बड़ी चुनौती मोदी योगी के सामने है। क्या पीएम मोदी देश को अंधेरे से बचा पाएंगे? क्योंकि बिजली का स्टॉक खत्म है तो फिर छाएगा अंधेरा। क्या आपके घर भी बार बार जाती है बिजली? अगर हाँ, तो आप इस बड़े संकट को भी समझ लीजिए। ये एक ऐसा संकट है जिसमें ना पीएम मोदी की सबसे कठिन परीक्षा होने वाली है, बल्कि देश में कोयला की कमी से भारत को भी इस संकट से जूझना पड़ सकता है। भारत में बिजली का संकट तैयार हो गया है। हालात ये हैं कि भारत के पास कुछ दिनों की ही बिजली बची है। इंग्लैंड समेत यूरोप के कई देश इस संकट से जूझ रहे हैं। लेबनान जैसे देश तो पूरा अंधेरे में डूब चुका है, रोशनी के लिए तेल पे आश्रित हो गए। भारत में तो तेल भी नहीं है, अगर बिजली खत्म हुई तो क्या होगा? चीन भी इस संकट से अछूता नहीं है। ऊर्जा मंत्री ने ट्वीट किया कि हमारे पास सिर्फ दो से तीन दिन की बिजली बची है। क्या भारत में सच में बिजली का संकट बहुत गहरा है? दिल्ली जैसे शहरों में बिजली का जाना एक संकट है। आने वाले कुछ दिन या कुछ महीने तक आप भी तैयार रहें कि आठ से दस घंटे की बिजली आपके घर की कट सकती है। जहां चौबीस घंटे बिजली का दावा किया जाता है, वहां भी बिजली की कटौती भारी मात्रा में होगी। जहां सोलह से अठारह घंटे बिजली मिलती है, वहां भी आधी बिजली मिलने की उम्मीद है। यूपी में तो ऊर्जा मंत्री ने ट्विटर पे हाथ खड़े कर दिए और कहा थोड़ा वक्त दीजिए। ऐसे हालात देश के सभी राज्यों में हैं, लेकिन Narendra Modi और योगी के सामने एक बड़ी चुनौती है। yogi adityanath के लिए इसलिए क्योंकि यूपी की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है और इसलिए बिजली की खपत भी चिंताजनक है। ऐसे वक्त में साल उन्नीस सौ पैंसठ में लाल बहादुर शास्त्री की वो नसीहत याद आ गई जब देश में अनाज की कमी होने के कारण एक वक्त एक दिन व्रत रहने की नसीहत दी गई। तो क्या देश में बिजली को लेकर वही हालात पैदा हो गए हैं? Narendra Modi जब से प्रधानमंत्री बने हैं वो भी बिजली बचाने के लिए हमेशा लोगों को प्रेरित करते हैं, लेकिन भारत में कोयले की कमी होने के कारण बिजली का संकट बहुत गहरा हो गया है। ये कितना बड़ा संकट है, इस संकट से पीएम मोदी और यूपी के सीएम योगी कैसे निकलेंगे? क्या आपके घर की बिजली कट जाएगी? आप किसी अफवाह में ना आए, क्योंकि हम आपको पूरी जानकारी दे रहे हैं जिससे वक्त रहते हम सब मिलकर देश का साथ दे सकते हैं। अभी हालात ऐसे हैं कि दो दिन बिजली ना बने तो पूरा देश अंधेरे में हो जाएगा। कोविड महामारी की दूसरी लहर के बाद भारत की अर्थव्यवस्था में तेजी आई और बिजली की मांग भी अचानक बढ़ी। बीते दो महीनों में ही बिजली की खपत दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले सत्रह प्रतिशत बढ़ गई। इस बीच दुनिया भर में कोयले के दाम चालीस फीसदी तक बढ़ गए, जबकि भारत का कोयला आयात दो साल में सबसे निचले स्तर पर है।
Bharat अब तक आयात के मामले में चौथे नंबर पर था, लेकिन पिछले दो सालों में कोयला आयात में भारी कमी एक सबसे बड़ी वजह है। मामला गंभीर जरूर है, लेकिन पैनिक नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी लगातार कोशिश कर रहे हैं और इस हालात से निकलने के कई उपायों पर काम किया जा रहा है। यानी भारत ने कोयला ना के बराबर आयात किया, जिससे ये संकट गहरा गया। कोयला कम आयात किया गया ताकि विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ाया जा सके। लेकिन इधर इतना बड़ा संकट आ जाएगा, क्या इसकी तैयारी सरकार की नहीं थी? त्योहारी सीजन के दौर में बिजली का संकट देश के इकोनॉमी के लिए बुरी खबर है। कोरोना के झटके से उबर रही भारत की अर्थव्यवस्था में सुस्ती देखी जा सकती है। दरअसल बिजली संकट की वजह से इंडस्ट्री में प्रोडक्शन, सप्लाई, डिलीवरी समेत वो सब कुछ प्रभावित होगा जो इकोनॉमी के लिए बूस्टर डोज माना जाता है। इसका असर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर महंगाई से जोड़कर भी देखा जा सकता है। भारत का बीस लाख टन कोयला चीन के पोर्ट पर महीनों से फंसा हुआ है। ये कोयला भारत ने ऑस्ट्रेलिया से मंगवाया था। अपनी ऊर्जा ज़रूरत को पूरा करने के लिए भारत को इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका से भी कोयले का आयात करना पड़ता है। भारत में कुल आयातित होने वाले कोयले का सत्तर फीसदी ऑस्ट्रेलिया से आता है। दक्षिण भारत के जितने भी बिजली उत्पादन करने वाली फैक्ट्री हैं, वो झारखंड या chhattisgarh से कोयला मंगवाने के बजाय ऑस्ट्रेलिया से कोयला मंगाते हैं। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कोल इंपोर्टर है, जबकि इसके पास दुनिया का चौथा सबसे बड़ा कोल रिजर्व है। लेकिन फिलहाल भारत बहुत बड़े संकट में है। बिजली का संकट सिर्फ भारत में नहीं है, भारत से बुरे हालात चीन में भी है, चीन से भी बुरे हालात कुछ देशों में हैं। ये इसलिए क्योंकि कोयले की कमी पूरी दुनिया के लिए सिरदर्द बनता जा रहा है। Bureau report, global Bharat T V.